क्या gen 2 लेके पैसा बर्बाद कर रहे हो या पैसा बचा रहे हो? क्योंकि हमारे पास है सामने तीन ओला, एक है gen 1, एक है gen 2 और जाहिर सी बात है तीसरी भी है gen 1। एक है हमारी s1, एक है s1 pro और gen 2 को तो पता ही है s1 pro gen 2। But इसमें अपर अपर में जितना चेंज है इंटरनल भी उतना चेंज है। रेंज के साथ साथ इसमें बॉडी में भी बहुत सारे चेंजेस है, कॉस्ट कटिंग भी की गई है, एलॉय से लेकर बॉडी सब कुछ थोड़े बहुत डिफरेंट है। क्वालिटी आपको रियल आई से एक के बाद एक पता चलने वाली है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होगा, तो स्किप तो बिल्कुल भी मत करना। और जो न्यू बायर्स है जिनको पता भी नहीं है s1 pro की प्राइस पुरानी कितनी होती तो उनको मैं थोड़ा सा शॉक देना चाहूँगा, क्योंकि 2022 में जो मॉडल बिकती थी s1 pro की वो बिकती थी 1,30,000 में ऑन रोड, साथ ही में उसमें 15,000 की सब्सिडी मिल जाती थी, बहुत ही कम में, मतलब एक पंद्रह आपको ऑन रोड। और s1 एक बीस में बिकती थी उस टाइम की बात करूँ, 30-35 में प्रो मिलती थी और 25-20 में आपकी s1 मिलती थी 2022 में। और 2023 के मिनिमम जब तक गाड़ी रही है तो 30-35 ही गया। उसके बाद जब सेंट्रल सब्सिडी अपना हाई हुआ उसके बाद गाड़ी की प्राइस हाइक हुई, तो वो तो वैल्यू फॉर मनी गाड़ी थी, अब उसको प्राइस से तो कंपेयर नहीं कर सकते। बट जो बिल्ड क्वालिटी की बात आती है, ओला जो अपने से ज़्यादा पैसा ले रहा है उसके बाद हम लोग को चीज़ क्या दे रहा है उसकी बात आती है, तो वो सब यहाँ पे लाइव टेस्ट होंगे। एक चीज़ मुझे पहले अच्छी नहीं लगी कि पुरानी वाली जो S1, s1 pro की बॉडी आती थी वो फुल फ्रेमिंग के साथ आती थी, यहाँ पे मैट दे दिया गया प्लास्टिक है जो कि कॉस्ट कटिंग है, यहाँ पे शाइनी मटेरियल यूज़ किया जाता तो यहाँ पे पैसा ज़्यादा लगता है। बट यहाँ पे दो स्पीकर तो दिए गए, बट इसको भी शाइनी करना था तो थोड़ा लुक ऑसम निकल के आता। ये नॉर्मल स्कूटी एक्टिवा टाइप का, ये s1 air type का ही देखने को अपने को लग रहा है, तो ये थोड़ा सा जच नहीं रहा। अगर पर्पल है तो पूरा फुट स्टेप तक का पर्पल होना चाहिए था, उसके ऊपर आप कवर डालो या वो वाला एरिया बस आप ब्लैक कर सकते थे, तो थोड़ा लगता कि पैसा वैसा में कॉस्ट कटिंग नहीं किया गया। अब यहाँ पे अच्छा ये है कि जो इसका स्क्रीन है वो बहुत ही स्मूथ है, पुराने वाली दोनों मॉडल से बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स है, बहुत ही फास्ट है। तो अंदर में सॉफ्टवेयर में तो काम किया गया है और मूव ओ एस फोर आने के बाद तो और ज़बरदस्त हो जाएगी। बट ओला के अभी जितने भी gen 2 के बैड रिव्यू सारे उसका अगर वीडियो नहीं देखे हो तो लिंक मिल जाएगा और इसके जस्ट पीछे वाला वीडियो उसको जाकर चेकआउट करना। एक दिक्कत आती थी पुराने में आपको हम्प देखने को मिलता था, यहाँ पे हम्प नहीं है। बट यहाँ पे फिट एंड फिनिश की मैं बात करूँ तो पुरानी वाली में भी उतनी अच्छी यहाँ पे नहीं दिखती थी। ये देखिए मेरी ओला में फिट एंड फिनिश के मामले में उतना नहीं, बट शाइनी बॉडी था, थोड़ा बहुत इसमें मटेरियल अच्छा यूज़ किया गया था। छः महीना होने को आ गया बट अभी भी शाइन है। धोने के बाद तो आप लोग को पता है पोस्ट डालते रहता, तो चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो सब कुछ दिखेगा। पैनल गैप यहाँ पे नो डाउट बहुत ही लिमिटेड गाड़ियों में है और बहुत ही लिमिटेड गाड़ियों में नहीं है। बट पुरानी मॉडल की ओला की बात करूँ तो जो 2022-23 में आती थी उसमें पैनल गैप बहुत ही लिमिटेड हो गया था, पीछे के टेल लैंप चेंज कर दिए गए और 60% ऐसे यूज़र है जिनको पुराने ही टेल लैंप पसंद आते थे। बूट स्पेस 2 लीटर कम कर दिया गया। अब आप लोग बताओ कि आप लोग को नया टेल लैंप पसंद था कि पुराना टेल लैंप पसंद था। और यहाँ पे जो चेन कवर, ये रिसेंट वीडियो में जो चेन कवर निकल के बाहर आ गया, तो इसको तो कम से कम फिट एंड फिनिश में देना था। हालांकि बेल्ट लगाया बाहर से बहुत अच्छी बात है, बट दोनों में आप फ़र्क देखिए, यहाँ पे फिट एंड फिनिश कितने ज़बरदस्त तरीके से किया गया, दोनों का सिस्टम बहुत अलग है। इसमें नया मोटर का सेटअप किया गया जो कि बहुत ही कम बाइंग के साथ है, बट पुरानी वाली में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस था इसका। अगर आप पूरा वीडियो चाहते हो तो बहुत पहले मैं बना चुका हूँ, एक बार ola s1 pro gen 2 search करना, वो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। उसमें आप देख सकते हैं बारीकी से कैसे मोटर को शिफ्ट किया गया। यहाँ पे डिस्क ब्रेक में है, कंपनी बदल दी गई है। जी हाँ, क्योंकि पहले जो कंपनी आती थी वो थोड़ी सी अच्छी ब्रांडेड कंपनी का डिस्क ब्रेक आपको मिलता था, बट अभी नॉर्मल कंपनी का। और फ्रंट में तो लोगो भी नहीं लगा कि कौन सी कंपनी का, आप जज भी नहीं कर सकते। सस्पेंशन की क्वालिटी जो अभी यहाँ पे वर्टिकल देखने को मिल रहा है थोड़ी सी डाउन की गई है। पहले हॉरिजॉन्टल में भी क्वालिटी आपको अच्छी खासी देखने को मिलती थी, बट अभी वर्टिकल में भी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। और ऊपर सिंगल सस्पेंशन है, वो भी कुछ लोग का डिक्की के अंदर घुस जा रहा है। बाकी बिल्ड क्वालिटी की मैं बात करूँ, उठाने से थोड़ी सी हल्की हो गई, क्योंकि आपको पता है कि इसका वेट भी थोड़ा सा हल्का हुआ। अब हम इसका राइड लेके आते हैं कि चलाने पे ये कैसी है और इसका हाइपर मोड आपको कैसा फील होता है। बाकी ये टेस्ट ड्राइव वाली गाड़ी है तो मुझे पता है गाड़ी बहुत ही अच्छी होगी, क्योंकि टेस्ट ड्राइव की गाड़ी आप सबको पता है अच्छी हो जाती है, जो डिलीवरी मिलती है उस पर दिक्कत आने चालू हो जाती है, नहीं पता ऐसा क्यों होता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हाइपर मोड इसका कितना सुपर सोनिक है, मतलब कि सेकंड नहीं लगा मुझे, इतना तेज़ ये स्पीड ले लिया। पहले 2.9 सेकंड में जाता था, अब ये 2.6 सेकंड में ही चले जाता है। माइनर सेकंड का फ़र्क है, बट बहुत तेज़ कर दिया गया पहले से। और जिनके भी घर में आप अपने अगर बच्चों को ये दिला रहे हो ट्यूशन स्कूल जाने के लिए, तो यार बहुत ही सोच समझ के दिलाना, क्योंकि इसकी हाइपर मोड में स्पीड इतनी ज़्यादा है ना कि आज तक इंडिया की जो स्पोर्ट्स बाइक भी है, जैसे कि आर वन फाइव ले लो, आर एस टू हंड्रेड ले लो, उसमें भी इतना तेज़ पिकअप नहीं है। तो हाइपर मोड इसका बहुत ही सोनिक है। अगर आप इसको हल्का सा भी बैलेंस बिगड़ा तो गाड़ी आपकी पलट सकती है। तो एक समझदार आदमी के हाथ में गाड़ी होना ज़रूरी है। मस्ती में अगर किसी को आप दे दी और एक हाथ से एक्सेलरेट कर दिया तो गाड़ी भी जाएगी, वो भी जाएगा। तो सोच समझ के अपने बच्चों को इसको देना। और रोड प्रेजेंस भी इसका ज़बरदस्त है, क्योंकि ये कलर यार धूल तो जल्दी ले लेता है, बट साफ़ रहता है तो, तो अलग से चमकता है, तो ये कलर थोड़ा ठीक ठाक लगता है। बाकी स्पीड भी इसकी बहुत ही ज़बरदस्त है, पिकअप भी है। और परसेंटेज डाउन की मैं बात करूँ, हाइपर मोड में थोड़ा सा परसेंट जल्दी डाउन हो रहा है। बाकी रेंज इसकी 195 किलोमीटर कंपनी क्लेम करती है, चल जाती है आपकी लगभग 160 तक आराम से चल जाती है नॉर्मल मोड में अगर आप इसको चलाओगे तो। और बाकी इसका हाइपर मोड सबसे ज़बरदस्त है। एक और बार आपको वार्निंग दे देता हूँ कि किसी भी ऐसे हाथ में मत देना टेस्ट ड्राइव के लिए भी हाइपर मोड में करके, क्योंकि आप देख सकते हो स्पीड कितनी जल्दी ये कवर कर रहा है। माइनर सेकंड में ये 70 चले जाता है। और ब्रेकर में ऊबर खाबड़ में बिल्कुल भी पता नहीं चला। इसके जो फ्रंट सस्पेंशन है बहुत ज़्यादा इंप्रूव किए गए, कोई भी दिक्कत नहीं है। पुराने में आपको थोड़े से और आवाज़ आते थे, और एक्टिवा से कंपेयर करोगे तो यार फर्स्ट, फर्स्ट जनरेशन ही बहुत ज़बरदस्त था, बट ये फर्स्ट जनरेशन से भी सेकंड बहुत ही बेस्ट है। इसमें सीट की हाइट भी पाँच एम एम बढ़ाई गई है, गाड़ी की लंबाई भी थोड़ी सी बढ़ाई गई है, मिनिमम एम एम का, बट ग्राउंड क्लियरेंस पाँच एम एम घटा दिया गया। थोड़ा सा बस फ़र्क है, आपको उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं जाएगा। पुरानी वाली ब्रेकर में तो उतना ज़्यादा नहीं टकराती थी, बट अगर आप इसमें डबल स्टैंड लगाओगे तो ये आराम से थोड़ी बहुत टकरा जाएगी। और कंफर्ट बहुत है। और अगर आप इसको टेढ़े मेढ़े रास्ते में ले जाते हो तो बहुत ही स्टिफ है इसका जो सस्पेंशन है फ्रंट का, जिसकी वजह से आपको झटका बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा। फर्स्ट जनरेशन में आपको हल्का सा हो जाएगा, बट इसमें आप देख सकते हैं मैं किनारे रोड में उतार दिया, बिल्कुल भी पता नहीं चला, वन हैंड चला रहा हूँ, एक हाथ में फ़ोन है, कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है, बहुत ही स्मूथली ये चल जा रहा है। तो यार इस मामले में बोलना पड़ेगा कंफर्ट में काम किया गया। सीट की कुशनिंग भी अच्छी खासी की गई है, हालांकि वही सेम सीट देखने को मिलता है, बट कंफर्टेबल है। पैनल गैप की बात करूँ तो ये फ्रंट में आपको बहुत बचा कर रखना पड़ेगा। अगर आप इसको ब्रेकर में ज़्यादा उचकाते हैं तो इसका अंदर से लॉक टूट जाएगा और आपका लॉक का पैनल कॉस्ट ही थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड के अंदर है।
लॉक टूट सकता है और जिसकी वजह से।
तो ये चीज़ का ध्यान दीजिएगा। पुरानी जनरेशन में भी चलाकर लाइव कंपेरिजन कर रहा हूँ कि ज़्यादा भूलूँ ना, तो सेकंड जनरेशन ही बेस्ट है कंफर्ट के मामले में। ये थोड़ा बहुत बम्पी रोड में झटके देती है, बाकी ये भी सॉलिड है अपनी जगह, बट वो ठीक है, कंफर्ट के मामले में वो ज़्यादा ठीक है। अब बात आती है यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की और फिट एंड फिनिश की। तो आपके सामने लाइव है, दोनों गाड़ियाँ खड़ी है, कौन सी भरी भरी खाती पीती दिख रही है और कौन सी कुपोषित दिख रही है, आप खुद यहाँ पे जज कर सकते हो। एलॉय व्हील भी इसमें आपको ज़्यादा देखने को पड़ेंगे स्पोक के साथ। इसमें एलॉय व्हील को थोड़ा सा कम कर देगा, मतलब इसमें वेट कम करने की कोशिश की गई है। खुले में बेल्ट दे दिए गए और कवर तो आपको पता है कि बहुत ही जल्दी निकल जाते हैं। स्विंग आर्म पहले से बदल दिया गया। अब कुछ लोग को ऐसा लुक पसंद आता है नेक्ड टाइप का और कुछ लोग को पैकी लुक पसंद आता है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको दोनों में से रियर लुक फ्रंट लुक किसका पसंद है। एलॉय व्हील चेंज है, स्विंग आर्म चेंज है, फ्रंट की जो सीट है वो आपको चेंज है। और वीडियो को यहाँ तक देख लियो तो और लोगों को भी दिखाने में मदद करो। कुछ नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। लाइक तो करके ही जाना। और आपको gen 1 अच्छी लग रही है, gen 2 अच्छी लग रही है, रियर से फ्रंट से कौन सा पॉजिटिव नेगेटिव आपको लग रहा है वो भी कमेंट करके बताना। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। और प्राइस की बात करूँ तो इसकी अभी ऑन रोड प्राइस आपको पड़ रही है one lakh sixty four thousand के आसपास, और अगर आप इसमें वारंटी एक्सटेंड कराते हो तो और बढ़ जाएगी और फ्यूचर इसकी प्राइस इंक्रीज होगी। तो अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें।